दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है Fantasy Army की एक और नई वीडियो के अंदर। आज मैं आपसे बात करने वाला हूं बांग्लादेश वर्सेस नीदरलैंड के बीच में जो इस वर्ल्ड कप का मैच नंबर 27 आज आपको खेला जाता हुआ दिखेगा। इस मैच में कैसे आपको अपनी फैंटेसी टीम बनानी है, वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनको आपको ग्रैंड लीग में ट्राई करना है, वो कौन से खिलाड़ी हैं जिनको आपको स्मॉल लीग में ट्राई करना है, किसको करना है कैप्टन, किसको करना है वाइस कैप्टन, सब कुछ आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं, समझाने वाला हूं। दोस्तों उससे पहले आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, जिस भी भाई ने अभी तक हमारे Fantasy Army चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि हर एक वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलने चाहिए, तो बेल आइकन आप लोग यहाँ पे जरूर क्लिक कर दीजिएगा। अब आप लोग अगर अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े ना, तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है। इस वाले लिंक पे आप जैसे ही क्लिक करेंगे आप लोग हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़ जाएंगे। एक तो ये तरीका हो गया टेलीग्राम से ज्वाइन करने का। एक दूसरा तरीका आपको बताता हूं, इस चैनल के Fantasy Army चैनल के अबाउट सेक्शन में जाइएगा, ये अबाउट का बटन दिख रहा है, इस पे क्लिक करके ना आप लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। यहां पे आप देख सकते हैं टेलीग्राम ज्वाइन लिंक का लिंक है, इस पे क्लिक करके आप जुड़ सकते हैं। तो जल्दी से टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए क्योंकि फाइनल टीम आपको यहीं पे मिलेगी। तो दोस्तों जो तरीका मैंने आप लोगों को टेलीग्राम चैनल से जुड़ने का बताया है, फटाफट से टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा। एक तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, या फिर आप इस चैनल के अबाउट सेक्शन में चले जाइए, वहां पे मैंने आपको अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक दे रखा है, जाके जुड़ जाइए। क्योंकि टॉस के बाद की जितनी भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है, चाहे वो प्लेइंग 11 हो, चाहे वो मेरे ऑडियो नोट्स हो, या फिर मेरी स्मॉल लीग की फाइनल टीम हो, सब कुछ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, फटाफट से टेलीग्राम चैनल से जरूर जुड़ जाइएगा। और अगर आप लोगों को ये वीडियो यहां पर पसंद आती है, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। 5000 लाइक का बहुत छोटा सा टारगेट आप लोगों के सामने रख रहा हूं। आई होप कि आप 5000 लाइक कंप्लीट करवाएंगे, तो लाइक का बटन जरूर दबा दीजिएगा। तो चलिए फिर इस वीडियो को यहां से स्टार्ट करते हैं। ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले बात करते हैं वेन्यू के बारे में। मैच खेला जाएगा Arnos Vale ground Kingstown Saint Vincent के अंदर। बात करें अगर हम लोग सबसे पहले पिच रिपोर्ट के बारे में कि सेंट विंसेंट की हमें पिच जो है कैसी देखने को मिलेगी। आप लोगों को बता दूं ये जो मैच है ना, ये इस वर्ल्ड कप का पहला मैच होने वाला है जो इस मैदान पे खेला जाएगा। अब आप लोगों को अगर बताऊं तो पास्ट में यहां पर जो सबसे आखिरी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच खेला गया था वो 2013 में खेला गया था। 2013 के बाद से यहां पर कोई भी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैच नहीं हुआ है। इवन टी ट्वेंटी डोमेस्टिक मैच भी यहां पर पिछले 10-12 साल में नहीं हुए, ये चीज ध्यान रखिएगा। तो यहां की पिच कैसी रहेगी इसका पता कैसे चलेगा? देखो मैंने एक यहां पर न्यूज चैनल से थोड़ा सा उनका आर्टिकल एक रीड करा था, तो उन्होंने इस पिच के बारे में थोड़ी सी चीज यहां पर बताई थी कि यहां की जो पिच है ना वो ऐसी बनाई जा रही है जो बल्लेबाजों के लिए बेहतर रहेगी, लेकिन वहां पर क्या होगा, शुरुआती जो ओवर्स होंगे ना, यानी कि जो पावर प्ले का टाइम होगा, वहां पर तेज गेंदबाजों को मूवमेंट मिलेगा, यानी कि बल्लेबाज और तेज गेंदबाजों के लिए मुफीद यहां पर ट्रैक बना जाएगा, ये चीज ध्यान रखिएगा। तेज गेंदबाजों को बस पावर प्ले में मूवमेंट रहेगा, उसके बाद यहां पर बल्लेबाजी आसान रहेगी। स्पिनर की बात करूं तो स्पिनर के लिए टर्न देखो यहां पर ज्यादा होगा नहीं, और वेस्ट इंडीज में वैसे भी जो पिचेस बनाई जाती हैं उनपे स्पिनर के लिए ज्यादा टर्न होता नहीं है, लेकिन बाई चांस अगर स्पिनर के लिए टर्न हुआ तो वो मैं टॉस पे आपको बता दूंगा, लेकिन फिलहाल बल्लेबाज और तेज गेंदबाज इंपॉर्टेंट रहेंगे, ये चीज ध्यान रखिएगा। बाकी जो फाइनल पिच रिपोर्ट होगी वो मैं आप लोगों को टेलीग्राम पे अपडेट कर दूंगा और उसी अकॉर्डिंग हम अपनी टीम के अंदर चेंजेस कर लेंगे, ये चीज ध्यान रख के चलिएगा। बात करें अगर हम यहां पर वेन्यू स्टैट्स के बारे में, तो अभी तक इस मैदान पे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के दो ही मुकाबले खेले गए हैं, जिसमें से एक मुकाबला पहले बैटिंग करने वाली टीम ने, एक मुकाबला सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने जीता है। और ये जो दो मुकाबले खेले गए थे ये 2013 में खेले गए थे। एवरेज स्कोर भी उस टाइम 144 था, लेकिन मेरे हिसाब से अब पिच बल्लेबाजों के लिए बेहतर होगी, तो 170 180 वाली पिच यहां पर आपको देखने को मिलेगी, क्योंकि वेस्ट इंडीज वाले जो पिच बनाते हैं वो बल्लेबाजों के लिए बेहतर ही रहती है। बाकी अगर आप 2013 के मैच देखोगे पाकिस्तान वेस्ट इंडीज का, और ये पाकिस्तान वेस्ट इंडीज का दूसरा टी ट्वेंटी का मैच है, ये पाकिस्तान वेस्ट इंडीज का पहला टी ट्वेंटी का मैच है। रीड करना चाहो कर सकते हो, लेकिन उतने ज्यादा काम नहीं आएंगे ये मैच। बात करें यहां पर हेड टू हेड की, तो बांग्लादेश और नेदरलैंड के बीच में टोटल अभी तक टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के अंदर चार मुकाबले खेले गए हैं, जहां पर बांग्लादेश की टीम ने तीन मुकाबले, नेदरलैंड की टीम ने एक मुकाबला जीता है। ऑन पेपर दोनों ही टीमें काफी अच्छी हैं, बांग्लादेश का भी बैटिंग अटैक अच्छा है और बांग्लादेश का बॉलिंग अटैक भी अच्छा है। नेदरलैंड का आप ये कह सकते हो कि बैटिंग अटैक थोड़ा सा कमजोर है, लेकिन उनका बॉलिंग अटैक काफी अच्छा है। तो मेरे हिसाब से मैच टक्कर का होगा, लेकिन एट दी एंड ना यहां पर बांग्लादेश इस मैच को जीतेगी, क्योंकि बांग्लादेश का बैटिंग अटैक बहुत अच्छा है और बांग्लादेश के पास एक्सपीरियंस खिलाड़ी काफी ज्यादा हैं। बात करें टेलीग्राम के बारे में, अगर आप लोग अभी तक टेलीग्राम से नहीं जुड़े किसका इंतजार है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, फटाफट से टेलीग्राम से जुड़ जाइएगा। सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, फटाफट से टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए। बात करते हैं अब यहां पर सबसे पहले बांग्लादेश के बारे में, ध्यान से सुनिएगा क्योंकि पिच के बारे में तो ज्यादा कुछ आप लोगों को पता नहीं चला, क्योंकि यहां पर 2013 में आखिरी मैच हुआ था। लेकिन अगर आप प्लेयर्स के बारे में अच्छे से समझ लोगे तो टीम बनाने में आपको काफी ज्यादा आसानी हो जाएगी। तो बांग्लादेश की तरफ से टीम न्यूज की बात करें तो बांग्लादेश के सारे खिलाड़ी सिलेक्शन के लिए अवेलेबल हैं। अब आज के मैच में बांग्लादेश की प्लेइंग 11 क्या रहेगी, इनका बैटिंग ऑर्डर क्या रहेगा, वो आपको बताता हूं, ध्यान से सुनिएगा। तंजीद हसन, नजमुल हसन शैंटो ओपन करेंगे, वन डाउन पे लिटन दास, टू डाउन पे शाकिब अल हसन, फिर तौहीद हृदय, महमदुल्लाह, जाकर अली, रिशाद हुसैन, तास्किन अहमद, तंजीम हसन शाकिब, मुस्तफिजुर रहमान। ये रहेगी बांग्लादेश की प्लेइंग 11, ये रहेगा बांग्लादेश का बैटिंग ऑर्डर। बांग्लादेश की तरफ से चार चार ओवर की बॉलिंग कौन करेगा? रिशाद हुसैन चार ओवर पूरे करेंगे, तास्किन अहमद चार ओवर पूरे करेंगे, तंजीम हसन शाकिब चार ओवर पूरे करेंगे, मुस्तफिजुर रहमान चार ओवर पूरे करेंगे। आखिरी बचे हुए जो चार ओवर हैं उसमें से दो ओवर आपको शाकिब अल हसन करते हुए दिखेंगे और दो ओवर आपको महमदुल्लाह करते हुए दिखेंगे, ये चीज ध्यान रख के चलिएगा। अब इन सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड देखें। सबसे पहले खिलाड़ी हैं तंजीद हसन। देखो बल्लेबाज बहुत अच्छे हैं, टेक्निक तंजीद हसन की काफी अच्छी है, टेक्निकल बल्लेबाज है, लेकिन इनके बारे में एक चीज का ध्यान रखिएगा कि तंजीद हसन ना सिर्फ और सिर्फ बैटिंग विकेट के अच्छे खिलाड़ी हैं। जिस विकेट पे बल्लेबाजों के लिए सबसे ज्यादा मदद होती है उस ट्रैक के ऊपर तंजीद हसन अच्छा करते हैं। और ये जो सेंट विंसेंट की पिच है ना, मेरे हिसाब से बल्लेबाजों के लिए बेहतर बनाई जाएगी, तो तंजीद हसन को ट्राई कर सकते हो क्योंकि टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में इंप्रेस करा है, नौ मुकाबलों में पैंतीस का एवरेज भी है, डोमेस्टिक मैचेस में भी देखोगे चालीस मैच में तीस का एवरेज देखने को मिलेगा। नजमुल हसन शंटो बल्लेबाज अच्छे हैं लेकिन फॉर्म उतना ही ज्यादा खराब चल रहा है और जरा भी थोड़ा बहुत यहां पर तेज गेंदबाजों को अगर मूवमेंट मिल रहा है ना, नजमुल हसन शंटो का स्ट्रगल आ रहा है और कैप्टनसी का भी प्रेशर है इनके सर के ऊपर, तो आराम से छोड़ दीजिएगा, उतनी अच्छी पिक नहीं रहेंगे। लिटन दास बल्लेबाज अच्छे हैं लेकिन बिल्कुल भी भरोसेमंद नहीं है, totally hit and miss type के बल्लेबाज है। मैंने आपको पहले मैच में ही बताया था कि पहले मैच के अंदर भले ही इन्होंने छत्तीस रन मार दिए थे, लेकिन जरूरी नहीं है कि ऐसी पारी ये हर मैच में खेले, क्योंकि ये अपने करियर के अंदर कभी भी कंसिस्टेंट नहीं रहे और ये टू पेस विकेट के सबसे खराब खिलाड़ी हैं। लेकिन अगर सेंट विंसेंट के अंदर आप लोगों को जो पिच है वो बल्लेबाजों के लिए बेहतर देखने को मिलती है, लिटन दास को ट्राई कर सकते हो, अच्छे पिक आपके लिए बैटिंग विकेट के ऊपर रहने वाले हैं। शाकिब अल हसन डुअल रोल है, हालांकि हालिया दिनों में बॉलिंग में बहुत ज्यादा विकेट शाकिब अल हसन नहीं निकाल रहे, लेकिन आपको ओवर डालते हुए दिखेंगे तो एक आधी विकेट कभी भी निकाल सकते हैं, प्लस बैटिंग में भी आपको अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं, मस्ट पिक रहेंगे, लेके चलिएगा। तौहीद हृदय इस टीम के वन ऑफ द बेस्ट बल्लेबाज, जिनका फॉर्म अच्छा चल रहा है, जो रेगुलर बेसिस पे रन बनाते हैं, जो स्पिन बढ़िया खेलते हैं, जो टू पेस विकेट पे बढ़िया खेलते हैं, मस्ट पिक रहेंगे। तौहीद हृदय इंपॉर्टेंट रहेंगे। महमदुल्लाह एक साइड से एंकर करते हुए कभी भी आपको बीस से पच्चीस रन की पारी खेल के दे देंगे। बॉलिंग में आप लोगों को एक दो ओवर की बॉलिंग दे रहे हैं, सामने वाली टीम वैसे भी स्पिन उतना अच्छा नहीं खेलती, विकेट भी निकाल लेंगे, मस्ट पिक रहेंगे। जाकर अली खेल जरूर रहे हैं, लेकिन अगर टीम इनसे ओपन करवाए ना वो ज्यादा बेहतर रहेगा, बट टीम का कुछ अलग ही सोचना है, इनसे बैटिंग मिडल ऑर्डर में करवा रही है, फिनिशर का रोल दे रखा है, इसलिए उतना कुछ खास नहीं कर पाएंगे, आराम से छोड़ दीजिएगा। रिशाद हुसैन की बात करो, बहुत ज्यादा विकेट टेकर नहीं है, अनटिल अनलेस अगर आज के मैच में पिच रिपोर्ट में ये ना आ जाए कि टर्न है पिच पे तो आ, आ, इनको विकेट मिल सकती है। अगर आज के मैच में पिच रिपोर्ट में आया कि टर्न वगैरह कुछ नहीं है पिच पे, छोड़ दीजिएगा, बहुत ज्यादा विकेट रिशाद हुसैन को मिलेगी नहीं। तास्किन अहमद की बात करूं तो एक सौ चालीस, एक सौ पैंतालीस के आसपास की पेस है, शॉर्ट पिच गेंदबाजी का यूज करते हैं, कटर्स का बढ़िया प्रयोग करते हैं, विकेट टेकर बॉलर है, मस्ट पिक रहेंगे। तंजीम हसन शाकिब की बात करूं, अगर आज के मैच में पिच रिपोर्ट में आता है कि शुरुआती ओवर्स में तेज गेंदबाजों को मूवमेंट मिलेगा तो आप तंजीम हसन शाकिब को ले सकते हो, क्योंकि जब जब मूवमेंट मिलता है ना तो जो यहाँ पर नेदरलैंड के दो बल्लेबाज हैं वो दोनों स्ट्रगल आपको करते हुए दिखते हैं, तो अगर मूवमेंट मिला तो तंजीम हसन शाकिब को ले सकते हो। मुस्तफिजुर रहमान अपनी स्लोअर वन कटर्स के लिए जाने जाते हैं, विकेट टेकर बॉलर है, मस्ट पिक रहेंगे, लेके चलिएगा। बाकी सोम्या सरकार, हसन महमूद, मेहदी हसन में से कोई भी आपको खेलता हुआ नहीं दिखेगा। अब जो लोग अभी तक टेलीग्राम से नहीं जुड़े, किसका इंतजार है, फटाफट से जुड़ जाओ, फ्री टेलीग्राम चैनल है, सारी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन फ्री में मिल रही है, जल्दी जाके जुड़ जाओ। बात करते हैं अब यहाँ पर नेदरलैंड के बारे में। देखिए नेदरलैंड की तरफ से अगर मैं टीम न्यूज की बात करूं तो इनके सारे खिलाड़ी सिलेक्शन के लिए अवेलेबल है। अब आज के मैच में नेदरलैंड की प्लेइंग 11 क्या रहेगी, इनका बैटिंग ऑर्डर क्या रहेगा, वो आपको बताता हूं, ध्यान से सुनिएगा। माइकल लेविट, मैक्स ऑडवर्ड आपको टीम के लिए ओपनिंग करते हुए दिखेंगे। वन डाउन पे विक्रमजीत सिंह, फिर आपको दिखेंगे Sybrand Engelbrecht, Bas de Leede, Scott Edward, Teja Nidamanuru, Logan van Beek, Tim Pringle, Paul van Meekeren, Vivan Kingma. ये रहेगी यहां पर नेदरलैंड की प्लेइंग 11, ये रहेगा नेदरलैंड का बैटिंग ऑर्डर। अब इन सभी प्लेयर्स के रिकॉर्ड देखें। सबसे पहले खिलाड़ी हैं माइकल लेविट, बल्लेबाज अच्छे हैं, टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के अंदर काफी ज्यादा इंप्रेस करा है, लेकिन जिस टीम का बॉलिंग अटैक कमजोर है ना, उसी टीम के आगे माइकल लेविट अभी तक चलते हुए दिखे हैं। जिस टीम का बॉलिंग अटैक काफी ज्यादा अच्छा है या टीम बहुत ज्यादा स्ट्रांग है, उन टीमों के आगे अभी तक इन्होंने स्ट्रगल ही करा है। माइकल लेविट को अगर ले सकते हो, अगर आज के मैच में पिच रिपोर्ट में आता है कि पिच एकदम पाटा है, अगर आया कि आज के मैच में शुरुआती ओवर्स में मूवमेंट है, तो मुस्तफिजुर रहमान, तंजीम हसन शाकिब, तास्किन अहमद कोई भी चलता कर देगा, क्योंकि तीनों को ही मूवमेंट मिलता है और ये जो है मूवमेंट के आगे स्ट्रगल करते हैं। मैक्स ऑड, मैक्स ओडाउड की अगर बात करूं, बल्लेबाज अच्छे हैं, लेकिन वही दिक्कत है इनके साथ कि जब शुरुआती ओवर्स में तेज गेंदबाजों को मूवमेंट मिलता है, जरा भी मूवमेंट मिलता है आपको, मैक्स ओडाउड आपको स्ट्रगल करते हुए दिखते हैं, आराम से छोड़ दीजिएगा। विक्रमजीत सिंह की बात करूं तो बिल्कुल भी अच्छे बल्लेबाज नहीं है, टेक्निक की बहुत कमी है, उतने ज्यादा कंसिस्टेंट नहीं है, आराम से छोड़ दीजिए। साइबर साइब्रेंड एंजलब्रेट इस टीम के वन ऑफ द बेस्ट बल्लेबाज, जो एक साइड से एंकर करते हुए आपको कभी भी 25-30 रन बना के दे सकते हैं, मस्ट पिक रहेंगे, लेके चलिएगा। बास डी लीड इस टीम के one of the best allrounder, जो बैटिंग में आप लोगों को रन भी बना के देते हैं, बॉलिंग में आपको विकेट भी निकाल के देते हैं, कटर्स का बढ़िया प्रयोग करते हैं, डेथ ओवर में बॉलिंग करते हैं, विकेट टेकर बॉलर है, लेके चलिए। कैप्टनसी के सबसे सेफ ऑप्शन स्कॉट एडवर्ड्स। अगर आज के मैच में नेदरलैंड की टीम आप लोगों को पहले बैटिंग करते हुए दिखती है तभी लेके चलिएगा, तभी इंपॉर्टेंट रहेंगे। सेकंड बैटिंग के टाइम पे ना under pressure Scott Edwards most of the time wicket गवाते हैं, ये चीज ध्यान रखिएगा। तेजा निदामनरू टीम खिला रही है बट इनका कुछ रोल रहता नहीं है, आराम से छोड़ दीजिएगा। लॉगन वैन बीक 140 के आसपास की पेस जनरेट कर लेते हैं, कटर्स का प्रयोग करते हैं, बाउंसर्स का प्रयोग करते हैं, शॉर्ट पिच गेंदबाजी भी का प्रयोग करते हैं, विकेट टेकर बॉलर है, मस्ट पिक रहेंगे, लेके चलिएगा। टिम प्रिंगल बहुत ज्यादा विकेट टेकर नहीं है, अनटिल अनलेस अगर आज के मैच में पिच के ऊपर टर्न ना होना, बहुत ज्यादा विकेट टिम प्रिंगल को नहीं मिलेगी, तो आराम से छोड़ दीजिएगा। पॉल वैन मैक्रीन की बात करूं तो आपको पता है लंबी हाइट के खिलाड़ी हैं, तो अच्छा खासा बाउंसर्स का प्रयोग करते हैं, पेस भी इनके पास अच्छी है, विकेट टेकर बॉलर है, ट्राई कर सकते हो अगर नेदरलैंड की पहले बॉलिंग आती है। विवान किंगमा आपको पावर प्ले में बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, लेकिन बहुत ज्यादा विकेट टेकर नहीं है, आराम से छोड़ दीजिएगा। वेस्ले बरासाई, आर्यन दत्त कायलन क्लिन और रायन केलिन में से आप लोगों को कोई भी यहां पर खेलता हुआ नहीं दिखेगा। दोस्तों अब देखते हैं आज के मैच में हमारी ड्रीम इलेवन की टीम क्या रहेगी। तो विकेट कीपिंग सेक्शन में लिट्टन दास को पिक करेंगे, बैटिंग सेक्शन में तौहीद हृदय, तंजीद हसन को पिक करेंगे, ऑलराउंडर सेक्शन में महमदुल्लाह, बास दे लीड, शाकिब अल हसन को पिक करेंगे और लॉगन वैन बीक, साइब्रेंड एंजल ब्रेड को पिक करेंगे। बॉलिंग सेक्शन में तास्किन अहमद, मुस्तफिजुर रहमान, तंजीम हसन शाकिब को पिक करके चलेंगे। अब यहां पर अगर कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो बास दे लीड को मैं कप्तान कर रहा हूं, लॉगन वैन बीक को वाइस कप्तान। आपके पास शाकिब अल हसन भी बहुत अच्छे ऑप्शन है कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, आपके पास मुस्तफिजुर रहमान भी बहुत अच्छी ऑप्शन है, तास्किन अहमद भी अच्छी ऑप्शन है। इनमें से जिसको आप वाइस कैप्टन वाइस कैप्टन करना चाहो कर सकते हो, लेकिन जो खिलाड़ी बैटिंग और बॉलिंग दोनों से अच्छे खासे फैंटेसी पॉइंट दे सकता है वो बास डी लीड और लॉगन वैन बीक ही रहेंगे, तो इन दोनों को ही कैप्टन वाइस कैप्टन में करके चल रहा हूं। तो चलिए फिर इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो के अंदर। जब तक के लिए bye bye, thank you so much दोस्तों।